आज की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं। क्या कांग्रेस ने बीजेपी के खिलाफ षड्यंत्र रच दिया है? क्या बीजेपी 2024 का चुनाव हार रही है? आपको जानकर हैरानी होगी, इस वीडियो को देखने के बाद सब साफ हो जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी, कि क्या बीजेपी कांग्रेस के ट्रैप में फंस गई है, जाल में फंस गई है। और जिन लोगों ने बीजेपी को ज्वाइन कर रहे हैं, उन्होंने जिन्होंने कांग्रेस को चाटा, जिन्होंने कांग्रेस को बर्बाद कर दिया, क्या आप बीजेपी को बर्बाद कर देंगे? नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak। सोचिए, बीजेपी 2024 के चुनाव में टीवी अखबार कह रहा है 400 पार। क्या यह सच्चाई है, हकीकत है? मैं थोड़ा फ्लैशबैक में आपको लेकर चलूंगा। इस देश में 5 साल तक राज किया प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने। सोचिए, 5 साल तक। पहले उन्होंने 13 महीने की सरकार चलाई, उसके बाद करगिल वॉर हुआ, संसद पर हमला हुआ और उसके बाद वाजपेयी की 5 साल की सरकार आई और सरकार में वही बोलबाला था। तमाम उसी समय प्राइवेटाइजेशन की शुरुआत हुई, विनिवेश मंत्रालय बनाया गया और जो नरसिम्हा राव के जो एजेंडे थे, जो कांग्रेस का एजेंडा था, वाजपेयी ने उसी एजेंडा को लागू किया और 5 साल तो राज कर लिया, क्योंकि कांग्रेस से बहुजन समाज के लोग नाराज थे। लेकिन जब वाजपेयी सत्ता में आए तो उन्होंने सफाई कर्मचारियों की नौकरी को प्राइवेट कर दिया, तमाम आरक्षण को कमजोर किया जाने लगा, संविधान बदलने की भी बात आई और इंडिया साइनिंग का नारा दिया गया। टीवी अखबार में वाजपेयी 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 होने लगा, आडवाणी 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 होने लगा और उस समय प्रमोद महाजन मीडिया मैनेजमेंट गुरु कहे जाते थे और वाजपेयी धड़ाम से गिर गए, धड़ाम से गिर गए। उसके बाद मिलीजुली सरकार बनी, कांग्रेस को सबसे ज्यादा सीटें मिली। मुलायम सिंह यादव, मायावती जी, लालू यादव, रामविलास पासवान, बेनी प्रसाद वर्मा जैसे नेता थे, मिनिस्ट्री में आए। अर्जुन सिंह शिक्षा मंत्री बने और उन्होंने 2014 में जिस तरह से बीजेपी आई थी उससे कम हनक से आई थी, लेकिन 2009 की सरकार भी बहुत मजबूत बनी थी। लेकिन मैं कह रहा हूं बात 2005-4 की। वाजपेयी बाहर होते हैं, 2004 में मिलीजुली सरकार बनती है, लालू यादव, रामविलास पासवान ये सब मंत्री बनते हैं, मायावती जी का बाहर से समर्थन है, मुलायम सिंह यादव का बाहर से समर्थन है, अर्जुन सिंह ने ओबीसी का रिजर्वेशन लागू कर दिया। और सोचिए 2009 में फिर से कांग्रेस ने वापसी की और यूपी में 22 सीटें जीत गई, कांग्रेस मजबूत हो गई। और जैसे ही कांग्रेस मजबूत होकर आई, यूपीए 1 की सरकार में लालू यादव को ठिकाने लगा दिया गया था। राहुल गांधी ने बिल फाड़ दिया था, 2000 सोचिए तो 2009 में जो अच्छा अच्छा काम हुआ था, 2014 में लालू यादव बाहर थे, रामविलास पासवान बाहर थे, कांग्रेस को घमंड हो गया था, अर्जुन सिंह को बेमौत मार दिया गया और तीन ब्राह्मण नेता सरकार चलाने लगे। प्रणब मुखर्जी जिनकी बेटी आज बीजेपी में है, कपिल सिब्बल जो समाजवादी पार्टी में है और और पी चिदम्बरम जो अभी कांग्रेस में बने हुए हैं लेकिन जिन्होंने ग्रीन हंट चलाया। उसके बाद ओबीसी के नाम पर प्रधानमंत्री मोदी ने मैसेज चलाया, आरक्षण के खिलाफ थे लोग, वही सारा फॉर्मूला हुआ। जाति जनगणना की मांग पर लगातार बीजेपी लड़ रही थी, हुकुमदेव नारायण यादव, गोपीनाथ मुंडे, बीजेपी लगातार लड़ रही थी। बहुजन समाज में मैसेज गया, प्रधानमंत्री ओबीसी ने अपने आप को ओबीसी क्लेम किया कि मैं ओबीसी हूं। दलित पिछड़े आदिवासी नेताओं से छोटे छोटे दलों से गठबंधन हुआ जिसमें रामविलास पासवान थे, अनुप्रिया पटेल थी और ये सरकार आ गई, नरेंद्र मोदी की सरकार आ गई। लेकिन नरेंद्र मोदी की सरकार आते ही कांग्रेस के तमाम सवर्ण नेता बीजेपी में शिफ्ट होने लगे और अब तो स्थिति हो गई कि पूरा कांग्रेस जो है वो बीजेपी में तब्दील हो गई है। तो सवाल है कि क्या इससे बीजेपी को नफा होगा या नुकसान होगा? मैं फिर कह रहा हूं, सबसे बड़ी भूल हो रही है बीजेपी से और बीजेपी इस बार सबसे ज्यादा बर्बाद होगी और उसको बर्बाद कर देंगे कांग्रेस से आए सवर्ण नेता। अब सोचिए, सवर्ण वोट ऑलरेडी बीजेपी के साथ है, सवर्ण वोट एकजुट है, मुस्तैदी से है, लेकिन सवर्ण वोटों की संख्या 10 से 15 परसेंट है और उससे सरकार बन नहीं रही है। लेकिन बीजेपी से 15 परसेंट तो मुस्लिम समाज के लोग नाराज हैं, इस देश के 21 परसेंट आदिवासी दलित नाराज हैं और अब लगभग 50 परसेंट ओबीसी ने बीजेपी से पल्ला झाड़ लिया है। लेकिन बीजेपी की मती मारी गई। सोचिए, तमाम कांग्रेस के सवर्ण नेता बीजेपी में जा रहे हैं। पहली बात तो मैं बता दूं, जो बीजेपी, जो कांग्रेस के सवर्ण नेता बीजेपी में जा रहे हैं, इस देश में तमाम जो सवर्ण समाज के लोग हैं उनकी वैचारिक सहमति बीजेपी के साथ है। संजय निरुपम हो, चाहे वो तमाम लोग हो जो वहां जा रहे हैं, लेकिन सवाल है कि वो बीजेपी को दे क्या रहे हैं। दिलीप मंडल ने ठीक लिखा है कि ये जो सारे सवर्ण नेता कांग्रेस से बीजेपी में जा रहे हैं, ये मलाई चाट चुके हैं, खा चुके हैं और अब बीजेपी में मलाई खाना चाहते हैं क्योंकि उनको लगता है कि टीवी अखबार सही बोल रहा है। लेकिन सोचिए, सवर्ण समाज का वोट ऑलरेडी बीजेपी के पास है और बीजेपी बैकवर्ड की जो टिकट थी वो सवर्ण समाज को बांट रही। बिहार में 17 में 10 सवर्ण समाज को बीजेपी ने टिकट दिया और नतीजा यह है कि वहां नीतीश कुमार ने 10 बैकवर्ड को टिकट दिया है, तो 10 बैकवर्ड जीत जाएगा नीतीश कुमार का। लेकिन सवर्ण समाज पर कांटा लटक रहा है क्योंकि इस बार ओबीसी, मुस्लिम, दलित बहुत नाराज है और उसको लगता है कि उसके संवैधानिक हक छीने जा रहे हैं। तो जिस तरह से यूपीए टू का सवर्णीकरण हुआ था, जिस तरह से यूपीए टू का ब्राह्मण, ब्राह्मणीकरण हुआ था, ब्राह्मण समाज के नेता, सवर्ण समाज के नेता का बोलबाला था और सरकार चली गई, उसी तरह से नरेंद्र मोदी के दूसरे कार्यकाल में जिस तरह से सवर्ण समाज का वर्चस्व है और जिस तरह से सवर्ण नेताओं का की लाइन लगी हुई है बीजेपी में जाने के लिए। सवाल है कि वो वोट कौन सा लाएंगे, वो वोट कहां से प्लस करेंगे। वोट तो इस देश में दलित पिछड़े आदिवासियों का है, और वहीं तेजी से जिस तरह से गैर सवर्ण नेताओं का बीजेपी में अपमान हुआ है, मुजफ्फरपुर से निषाद जी का निकाल देना, संघमित्रा मौर्य को निकाल देना, तमाम दलित पिछड़े नेता सफोकेशन फील कर रहे हैं और यही गलती बीजेपी से हो रही है। लेकिन सोचिए, ये सवाल बहुजन नेताओं को सोचना चाहिए, बहुजन लीडरशिप वाली पार्टियों को सोचना चाहिए कि क्या सवर्ण नेताओं से उनका फायदा है। तो सोचिए, कांग्रेस तेजी से, अब मैं फिर कह रहा हूं, मैं कांग्रेस पर आ रहा हूं, जो काम बीजेपी ने 2014 में किया था, बहुजन के नाम पर चुनाव जीते, ओबीसी के नाम पर चुनाव जीते, कांग्रेस तेजी से वही ओबीसीकरण करने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसके अंदर के नेता करने नहीं दे रहे हैं और इसका लाभ कांग्रेस को मिलता हुआ दिख रहा है। खासकर खड़गे को अध्यक्ष बनाने से फायदा हो रहा है, जाति जनगणना का नारा देने से फायदा हो रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, 2024 में मिलीजुली सरकार बनेगी, आप गांठ बांध लीजिए। जिस तरह से सवर्ण नेता कांग्रेस से बीजेपी में जा रहे हैं, अब बीजेपी का भट्ठा बैठना लाजमी है और सबसे ज्यादा घाटे में बीजेपी रहेगी। जितना सवर्ण नेताओं का वहां दबदबा बढ़ेगा, टिकट उनके पाले में जाएगा, ओबीसी पीछे छूटेगा, दलित नाराज हैं, अल्पसंख्यक नाराज हैं, मुस्लिम समाज के लोग नाराज हैं। ऐसे में बीजेपी के पास तभी फायदा होता जब वहां दलित समाज के नेताओं को, ओबीसी समाज के नेताओं को मौका दिया जाता। तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये, ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं कि जो पार्टी बदल, बदल रहे हैं नेता, वो कांग्रेस का कोई नुकसान नहीं कर रहे। बस कांग्रेस को यह करना होगा कि उतनी ही संख्या में दलित पिछड़े आदिवासियों को टिकट थमाए और बीजेपी जो सवर्ण नेताओं को ला रही है, जो लाइन लगी, क्योंकि उनके दिमाग में बैठ गया है कि आएगा तो मोदी ही, ये सिर्फ मीडिया का परसेप्शन है, मीडिया का खेल है, इसीलिए सब चल रहा है। सच्चाई इससे कोसों दूर है। दलित पिछड़े आदिवासी नाराज हैं। जैसे वैशाली सीट पर सोचिए, तमाम बहुजन समाज के लोग कह रहे हैं कि हमको सवर्ण कैंडिडेट इस बार नहीं चाहिए, 75 साल हो गए देश को आजाद हुए, अगर आप किसी गैर सवर्ण को टिकट नहीं देंगे तो चुनाव नहीं होगा। नतीजा यह है कि लालू यादव ने हाथ खींच लिया है। उन्होंने मुन्ना शुक्ला का जो कह रहे थे कि हम उम्मीदवार हो गए, जाति सूचक शब्द बोला था, अब तो वहां उम्मीदवार भी डिक्लेयर नहीं हो रहा है। तो मैं फिर कह रहा हूं, बीजेपी सबसे बड़ी भूल कर रही है और जिस तरह से कांग्रेस के और तमाम दलों के सवर्ण नेताओं की लाइन लगी है, हाँ अगर दलित पिछड़े आदिवासी नेताओं को वो अपनी पार्टी में लाते हैं तो उसका तो फायदा मिल सकता है, अशोक तंवर का फायदा होगा, अशोक तंवर का फायदा होगा। अ, लेकिन वहीं सोचिए हरियाणा में राज सैनी को मुख्यमंत्री बनाने से फायदा हो सकता है, तंवर से फायदा हो सकता है, लेकिन सवर्ण समाज के नेताओं को जितना बीजेपी अपने साथ जोड़ेगी, ओबीसी का अधिकार उतना घटेगा, ओबीसी की सीटों में उतनी कटौती होगी और उसका लिटमस टेस्ट है बिहार और यूपी।
तो बिहार, यूपी, झारखंड में तो बीजेपी कहीं ना कहीं फंस गई है, उसको फंसा दिया गया है और कांग्रेस के जाल में वो फंसती जा रही है। अगर दलित पिछड़े आदिवासी नेताओं को बीजेपी नहीं साधती है तो 2024 में उसकी नाव डूबती हुई दिख रही है, क्योंकि लगातार अल्पसंख्यक 15 परसेंट वोट नाराज है, 25 परसेंट ओबी एस सी और एसटी नाराज है और 50 परसेंट ओबीसी नाराज है, मतलब पचास अस्सी परसेंट सत्तर परसेंट वोट उससे नाराज हो रहा है। और ऐसे में बीजेपी 2024 में जीतती हुई नहीं दिखाई दे रही, तो वो फंस गई है सवर्ण नेताओं के जाल में। जिस तरह से वाजपेयी ने शाइनिंग इंडिया का नारा दिया था और दलित पिछड़े आदिवासी नाराज थे, सत्ता से बाहर हो गए, उसके बाद कांग्रेस ने गठबंधन बनाया, ओबीसी दलित नेताओं के जोर पर वो सत्ता में आई यूपीए वन, यूपीए टू में उसने फिर दलित पिछड़े नेताओं को किनारे लगा दिया जब सत्ता में आई तो, और वो 2014 में चुनाव हार गई। मोदी जी ने ओबीसी क्लेम किया, वो ओबीसी बनकर आए, अनुप्रिया पटेल से गठबंधन हो चाहे रामविलास पासवान से गठबंधन हो, इन सब लोगों ने मिलकर फिर से यूपी, बिहार और झारखंड में इनको जिताया। लेकिन अब जब दूसरी बार सरकार बनी बीजेपी की तो फिर मलाई दलित पिछड़े हाथ को नहीं मिला, उसका संवैधानिक अधिकार भी चला गया। तो मैं फिर कह रहा हूं, सवर्ण समाज के नेता किसी भी पार्टी में रहे, उनकी वैचारिक सहमति आरएसएस और बीजेपी से होती है। जो दिख रहा है, जितनी संख्या में लोग बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, मैं फिर कह रहा हूं कांग्रेस को घाटा नहीं है, बीजेपी नुकसान उठा रही है। सवर्ण समाज के नेता जब किसी पार्टी में जाते हैं तो वो इंडिविजुअल होते हैं, उनका जमात नहीं जाता है, क्योंकि सवर्ण समाज पूरी तरह से बीजेपी के साथ है। लेकिन सवाल है कि 15 परसेंट वोट से चुनाव होगा नहीं, टीवी अखबार के पत्रकार चुनाव जिता नहीं सकते। इस देश में जब तक दलित पिछड़े आदिवासी अल्पसंख्यकों को संवैधानिक अधिकार रोक लगेगी, उनको जब तक भागीदारी नहीं मिलेगी, अब इस देश में बाबा साहब के संविधान ने महीन पिसना शुरू कर दिया है, शायद ही किसी का दाल गले। तो बिना दलित पिछड़े आदिवासियों का इस देश में किसी का दाल गलना संभव नहीं है और बीजेपी सवर्ण नेताओं के जाल में फंस गई है। जैसे यूपीए टू में कपिल सिब्बल, पी चिदम्बरम और, और, और प्रणब मुखर्जी ने कांग्रेस को हरवा दिया था, क्योंकि सारे दलित पिछड़े आदिवासी नेता सत्ता से बाहर कर दिए गए थे। ठीक बीजेपी को 2024 में ही हो रहा है और वो जिस तरह से भीड़ लगी हुई है, सवाल है कि जितने सवर्ण नेता बढ़ेंगे ओबीसी की संख्या घटेगी और बीजेपी को नुकसान होगा। जैसे मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, ज्योतिरादित्य सिंधिया को पिछली बार एक यादव समाज के आदमी ने हराया था, इस बार फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया बीजेपी के उम्मीदवार है तो यादव समाज कांग्रेस के उम्मीदवार है। तो मैं फिर कह रहा हूं, वो पार्टी फायदे में रहेगी जो दलित पिछड़े आदिवासी अल्पसंख्यक को जोड़ेगी, क्योंकि धरती सच्चाई में वोट तो उन्हीं का ज्यादा। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया मेरे इस विश्लेषण से, अपनी प्रतिक्रिया जोड़ दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।